नमस्कार दोस्तों मैं इंकुर उपात्याई स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट एनलिसिस में यहां पर एक बार फिर से रेलवे स्टॉक्स आज फोकस में आते हुँ दिख रहे हैं जिसको लीड करने का काम कर रहा है आई यार एफसी आई यार एफसी की पर्टिकुलरली बात की जाए तो साड़े 6% के करीब की तेजी देखने को मिल रही है से स्टॉक में वॉल्यम्स के स प्राइस के हैसाब से लगता होगा कि छोटा है यह जब शेयर 20-22 रुपे पर ट्रेड करता था तो भी मैं आपसे ही कहता था कि प्राइज मत देखो 40,000 करोड का मार्केट का है 30,000 करोड का तो प्रॉफिट जनरेट कर रही है कंपनी तो आप इसको छोड़ी नहीं सकते आज यह शेयर 75-80-81 रुपे पर आगे खड़ा हो गया है अब यहां पर क्या ले सकते हैं क्या नहीं ले स्वारी माफ किज़ेंगा मैं कहरा था 2 करोड शेयर्स ट्रेड हो गया है 19 करोड शेयर्स तो माफी चाहँगा 19 करोड शेयर्स ओल्रेडी ट्रेड कर गई है जिसमें एवरे हुआ है कुछ समझ नहीं आ रहा बहुत हैवी वोल्यम के साथ तेजी आते हो दिख रही है शेयर में आज के सेशन में आप सभी को तो IRFC एक काउंटर है दूसरे काउंटर की बात कि जाए तो और भी रेलवे स्टॉक्स चेक करते हैं कहीं और तेजी है क्या राइट का शेयर कि OFS के समय पे रेटेल के टेगरी वाले दिन जिस दिन खुला था तो वन सिक्स्टी रुपीज का था अभी भी 163 का मेरे 165 के टार्गेट अब अभी तक मैच नहीं करा है 164.3 का आज हाई लगाया है तो अभी तक टार्गेट मीट नहीं करें मिरको लगता है आना चाहिए 16 65 के करीब और वहाँ पर आता है तो definitely हम प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करेंगे अदर्वाइस जो हमारा 154 का स्टॉप लॉस था अब हम उसे करके 159 कर देंगे यानि कि अब हमारा जो अगर नीचे स्टॉप लॉस कर देगा तो केवल एक रुपे का लॉस होगा अंडर्वेल्यू क्या होता है अंडर्वेल्यू इंदा मीन आपका कंपनी की जो टोटल एसेट और पैसा है कंपनी के पास जितने नंबर ऑफ शियर्स बजार में लिस्टेड है उस पैसे को हर एक शियर में डिवाइड कर दो आप कर्जवर्ज हटा के मैं एक एक्जामपल तो 100 रुपे आपके पास है और 50 रुपे के एसेट है आपके पास तो 1500 रुपे हो गया आपके पास आपके पास डैट है 50 करोड का वो आपने चुका दिया 100 करोड रुपे बचा आपके बजार में 10 शियर्स हैं तो यह 100 करोड को सब को बाट दोगे 10 को तो आपकी पर वैल्य आजाएगी 10 करोड़ की तो करोड़ अटादो रुपे आपके पास 10 शेर है तो 10 को 100 से बाटव गजोंगे तो 10 रुपए की एक वेल्उ निकल के आएगी एक शेर की वेल्व निकल के आजी एक शेर पांच पर रुपए पर ट्रेड कर रहा है वो under value है आपका share 20 रुपए पे trade कर रहा है वो 2 times पे trade कर रहा है book value के एसाब से तो simple सी बात यह है कि आप यह जो stocks थे अंडर value है 35 रुपए की book value को सामने 25 रुपे 30 रुपए पे मिल रहा था आज ये 35 रुपे की book value को सामने 81 रुपे है तो आपको decide करना है कि मेरे को लेना है या नहीं लेना है ऐसा नहीं कि केवल IRFC भागा है पूरा sector भागा है आप RVNL देखो 5 times की book value पे है आप aircon देखो 3 times की book value पे है आप rides देखो वो भी higher levels पे है आप टीटागर रेल देखोगे वो तो 10 times की book value पे almost trade कर रहा है तो काफी सारे stocks ने जो भागे हैं और इन shares के भागने के पीछे का reason भी है reason आपका ये है company की जो order book है एक example दो तो टीटागर rail system की बात करता हूँ मैं टीटागर rail system जो है जिसका नाम पहले टीटागर वैगन्स था टीटागर rail system आपका लगबग 28,000 क्रोड की book लेके बैठा है book value order book ठीक है और company की total sale बीते 12 महीने की 2800 क्रोड की है अभी railway corridor अनाउंस करा है government ने जी 20 summit में तो फोकस्ड है बहुत ज्यादा railway sector इसलिए market में इन stocks की कीमत higher end पे जाते हुँ दिख रही है दो ऐसे छेतर निकल के आ रहे हैं सरकारी एक railway defense जिसमें continue order book बढ़ रही है अब सवाल उठता है कि भाई आपने जवाब तो DIY नहीं खरीदें या ना खरीदें तो इसका अभी भी जवाब missing है और मैं देवी नहीं पाऊंगा क्योंकि decision बहुत मुस्किल है इसमें हमें एक discipline follow करना है लाइक मैंने 100 रुपे लगाने तो 20 अभी लगा दूँगा 20 थोड़ा करेगा तो लगा दूँगा और फिर बचाऊंगा तोड़ी additional dip आ जाएगी तो महां लगाऊंगा मेरा वैसे जो प्राइस चाहता था मैं वो 55 रुपे के करीब का था जो कि मुझे नहीं मिला अभी तक और इस टॉक आराउंड 65-63 से ही गूम गया जो प्राइस था वो तो मिलनी पाया अब ठीके चाहत तक आया उपर की बात किया तो 100 रुपे भी इस टॉक हो जाए तो कोई प्रेड दे गाइस